आज हम आपकी मुलाकात कराने जा रहे हैं ऐसे गायक से जो उस परिवार से तालुक रखते हैं जो संगीत की जहां जड़े हैं यानि संगीत की जड़े हैं धृपत गायकी में जो संगीत का पहला फॉर्म माना जाता है और धृपत गायकी के घराने से आते हैं रूप कुमार राठोर जी और हम उनका बहुत-बहुत स्वागत कर रहे हैं रूप जी राग गिरी के इस YouTube प्लेटफॉर्म से जुड़ने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद आपने हमारे लिए समय निकाला बहुत-बहुत शुक्रिया नमिशकार सबसे पहले मैं आप सबका शुक्रिया एदा करना चाहता हूँ कि राग गिरी जैसे खुबसूरत प्रोग्राम में मुझे बोला के जो इज़त दी है इसके लिए तहे दिल से आप सबका बहुत-बहुत शुक्रिया तो ये हमारी खुशकिस्मती है रूप भई कि आप हमारे साथ आज जुड़े हैं तो सबसे पहले तो यही जानने की जिग्यासा है कि परिवार में धृपत का बैक्ग्राउंट हो धृपत शास्त्रिय संगीत के सबसे प्योर फॉर्म में माना जाता है सबसे प्योर फॉर्म है भी ऐसे में आपकी जो संगीत शिक्षा शुरू हुई वो किस तरह शुरू हुई क्या बच्पन से ही आप संगीत से जुड़ गये या कुछ ऐसा हुआ क्या है बच्पन से आपके संगीत के जो संसकार है वो आप में आने का जो किस्सा है वो हमें जरूर बताएं जैसे कि जितने भी घजल सिंगर थे 80 से 84 तक सभी के साथ मैंने तबला बजाया और 85 में जो है पिर तबला छोड़के गाने की शिरुवात हुई मेरी माँ बता दी थी कि जब भी मैं बच्पन में रोता था तो मुझे तबला दे दिया जाता था और मैं घंटो उस पे कुछ-कुछ बजा करके खुश होता था तो वो पहला लगाव जो है तबले के साथ वहां से शिरुव हुआ और च्यूंकि मेरे पिता जी दुपत सिंगर तो थे ही लेकिन वो पकावज भी बहुत अच्छी बजाते थे तो उनसे ही थोड़ी तालिम तबले के लिए और फिर वो जो है प्रोफेशनली तबला बजान और जितने भी बड़े वैमिली और जितने भी बड़े बड़े ओरिटोरियम है वहां सब घजल सिंगरों के साथ में तबला बजाया मिसाल की तोर पर कुछ गाने जो मेरे बहुत पॉपुलर हैं उनमें से हैं घुंगरू तूट गए पंकत जी का और ऐसी लागी लगन मीरा हुए मगन या रंगदे चुनरिया यह सारा मेरा ही बजाया हुआ है तो शुरुआ तो जो है ऐसे तबला प्लेयर होगी अचा रूब भई एक तो हुआ की संगीत सीखना और फिर प्रोफेशनली उसी दिशा में आगे बढ़ना प्रोफेशनली संगीत का ही को ही रोजी अगर यह sommes कर्यर है हमने देखा है कि यह हैंग fail का बिता डव्य क्रिकेटर का मेड़ा क्रिकेटर तो मसे का मेडना उना बहुत जाहिर से बात और क्या जब आप आपने ये निशिए तो क्या कहीं घर में किसी तरह ता का गाता की कि नहीं आप एक ऐसे परिवार से हैं जो धृपग के लिए जाना जाता है तो आप यहीं रहें इसी पर स्टिक करें या इतनी लिबर्टी थी इतनी आजादी थी परिवार की तरफ से कि आप निश्यत तोर पर आप चुन पाएं उसको लेकिन कैसे वो फैसला जो था वो हुआ होगा कैसे हुआ था वो फैसला नहीं बिलकुल भी ओपोजिशन नहीं हुआ बल्के हम लोग पांच भाइए और मेरे जो दो भाई है वो पहले से इंडस्ट्री में हमारे जो सबसे बड़े भाई है शरवन नदीम शरवन की जूड़ी है तो शरवन भाई ने अपना करियर as a music director set किया और मेरे से जो छोटा है विनोध राठोर उसने भी playback singing जो है मेरे से पहले शुरू की थी तो फादर की तरफ से कभी कोई objection नहीं था कि जो भी काम करो सुर में करो अच्छा करो आप का जो पहला फिल्मी गाना था वो कैसे मिला था वो किस तरह से आपके पास आया और कैसे फिर आप प्लेबैक सिंगिंग में की दुनिया में आपने कदम रखा सबसे पहले मुझे गाना ओफर किया था पंडित रदनाद मंगेशकर जी ने उनके होम प्रोड़क्शन में फिल्म बन रही थी लेकिन उसमें गाना था सुर्मई शाम इस थरह से आए तो उन्हों ने सुना ली से पूचा क्या रूप गाएगा तो मैंने मना कर दिया मुझे फिल्मों में गाने का कोई शौक नहीं है और सच में क्यूंकर मैं बच्पन से स्टेज पर रहा और स्टेज का मुझे एक शाशिलाल नायर जी एक फिल्म बनाड़ थे अंगार जिसमें जैकी श्रॉपफर्ड डिंपल का पाडिया हिरो हिरो इन थे उसमें गाना लता दीदी के साथ गाने का था तो लक्ष्मिगान पहले लाल जी का मेज़िक आनन भक्षी जी के लिरिक्स और मुझे ही ओफर हुआ तो मैं बड़ा खुश हुआ मैंने का और वो घजलनुमा गी था तो मैंने कहा के चलो कुशिश करके देखते हैं और इस तरह से जो है वो गाना पहला अंगार फिल्म का रिकॉर्ड हुआ कितनी जल्दी ये मुलाकात गुजर जाती है प्यास बुझती नहीं और बरसात गुजर जाती है लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो गाना पिच्चराइज नहीं हो पाया और फिल्म रिलीज हो गई वो सीडी पर है वो गाना और उससे मुझे कोई बेरिफ और श्री देवी उसमें मेरे दो गाने थे एक था दुनिया किस्मत और खुदा दुश्मन हो जाए तो क्या और दूसरा था मैं तेरा आशिक हूं तुझ से इश्क करना चाहता हूं वो संजेदत पे था वो गाना बहुत पॉपिलर हुआ और फिर वहां से जो है वो एक सिलस से यहां थे पहुंचा हूं अच्छा रूब भई आप जब बड़े हो रहे थे और आपके संगीत परिवार में था संसकार में था किन गायकों को किन बड़े कलाकारों को सुनकर आप बड़े हुए जिनको आप सुनते थे उस वक्त और वो चाहे शास्त्री संगीत के हो या आप फिल्मिंग गायन के हो या किसी विधा के हो लेकिन जनको सुनकर आप बड़े हुएं जिनको सुनकर आप बड़े हुए वैं कि जो तो मैं बहुत ज़्यादा गाना नहीं सुनता था लेकिन तबला प्लेयरों को बहुत सुनता था शामता प्रशाज जी किशिन माराज जी उस्ताद लारखा खासाब हभी बुद्दिन खासाब तरखवा खासाब और आज कि अगर बात करूं तो कुमार बोज जी जाकिर गजलों में खास तोर से अब्दुल सत्तार तारी पीर बगश जी निजाव अद्दिन खासाब इन सब को बहुत सुना और यह सब मेरे गुरुजन है और इनके बहाने से फिर मेंदी असन खासाब गुलाम अली खासाब और इन सब को सुन करके जो है मैं बढ़ा हुआ हूँ रूब भाई मेरी एक बहुत बदमाशी करता हूँ मैं जब भी किसी बड़े कलाकार से ऐसे रूब रू होने का मौका मिलता है तो उसको उसके बचपन में जरूर ले जाता हूँ और बचपन की अच्छी बातें तो हमने कर ली लेकिन बचपन की शैतानिया च्छी पी रह ग के रिदिए वहें भी स्कूल का जो घंटा था वहां जाकर करक्या मैंने पड़ी पिताजी से और एक किस्सा मुझे याद है कि एक बार as a child artist हम लोग पिताजी के साथ जाया करते थे में चुटी थी उस दिन और रात में प्रोग्राम था तो मानें कहा के चलो बेटा थोड़ा र्याज व्याज कर लो शाम को प्रोग्राम है हम as a table Marian जाते थे अब मैंने कहा अभ ये गंटे में आता हूं और मां के मना करने के बाउजुद मैं चला गया और cycle साइकल चलाने उन दिनों नया नया साइकल चलाने का शौक हुआ था तो भाड़े से साइकल मिलती थी एक घंटा साइकल ली और चलाई और कहीं जाकरके एकसिडेंट हो गया और सिर में मेरे चोट लग गई तो ठाके लग गए और पूरा बैंड रिपन लगा करके फिर जो है वो रात में ऐसी प्रोग्राम गए प्रोग्राम में तो उस दिन से ये एक सीख मिली कि जब भी माम आना करे वो काम नहीं करना चाहिए और स्कूली दिनों का अगर को याद करें आप अपने तो कैसा माहौल था इस स्कूल में क्या कभी कोई टीचर में ये भी मेरा बड़ा फेवरेट प्रशन है कि क्या कभी किसी टीचर ने इसलिए फेवर किया कि ये बच्चा गाता बहुत अच्छा है बहले ही पढ़ाई में थोड़ा कमजोर है लेकिन गाता बहुत अच्छा है इसलिए इसको थोड़े एक्स्टा नंबर दे दें या इसको थोड़ा कम डाटें कुछ ऐसा हुआ आपके साथ कभी जी हां विलकुल संगीत तो एक ऐसा जादू है कि सब के दिल में वो राज करता है और मेरे साथ भी यह हुआ कि बचपन से मैं बहुत फेवरेट था सारे टीचरों का जब भी स्कूल में कोई फंक्शन होता था या जब भी फ्री पिरियेड होता था तो चलो रूप कुछ सुनाओ और इस तरह से जो है मैं बड़े लाड़ प फिट आ जाती थी मुझे तो इस विचे से जो है मैं हमेशा वो डायट से बचा रहा और यह मुझे पंदरा साल तक यह प्रॉब्लम रही लेकिन उसके बाद जो है फिर मैं ठीक हो गया अपना रूप भाई उस गाने पर आते हैं जिस गाने नहीं कह सकते हैं कि पूरी इंड गाने की लाइने और थोड़ा बताईए भी कि वह गाना कैसा था और उस गाने को रिकॉर्ड करने का तजुर्बा कैसा था कि वह रिकॉर्ड वह गाना ऐसा है जो आज भी हम सुनते हैं तो आखें डबडबा जाती हैं आखें भर जाती हैं आपके लिए कैसा था वो तजुर कलम का जादू इसमें बिखे रहा है और उतना ही खुबसूरत अन्नु मलिक जी ने इसकी धून बनाई है और जब हम ये धाना रिकॉर्ड कर रहे थे तो सच जानिए कि स्टूडियो में हर आदमी रो रहा था जितने कोरत सिंगर थे सब की आखों में आसू थे जितने का जाने में जरूर है उस गाने में देखे मां का आँचल है गाहूं का पीपल है किसी की आँकों का काजल है बरसतबादल है तो हर चीज जो है वो जीवन से जुड़ी हुई है और मैं आपको एक किस्षा इसका बताता हूं कि जब मैं ये गाना रिकॉर्ड करके मेरे अमेरिका प्रोग्राम के लिए गया तो उस वक्त फिल्म रिलीज नहीं हुई थी सिर्फ ये गाना रिकॉर्ड हुआ था और किसी के याँ मेरी दावत थी मेरे किसी दोस्त के याँ तो उसने नही गाड़ी ली थी तो उसने का चरो मैं आपको मेरी नही गाड़ी में गुमाता हूँ और हम गाड़ी में बैटे और जाने लगे उत्रे में उसके घर में जो खाना बनाने वाली एक बाई थी वो आई और उसने का के आप जा रहे हैं तो मुझे स्टेशन तक छोड़ सकते हैं हमने का बैट जाएगी पीछे तो वो पीछे बैट गई और गाड़ी चली और मैंने वो सीड़ी लगाई गाना लगाया और फर्स टाइम वो गाना किसी और को सुना रहा हूं मैं और पहला अंतरा खतम हुआ और अचानक से किसी के जार-जार रोने की आवाज सुनाई दी तो हम डर गए हमने गाड़ी साइड में रोकी और देखा तो वो जो जो लेडी थी वो इतनी जोर-जोर से रो रही है कि आउट आफ कंट्रूल तो उसको पानी पिलाया उसको प खेरियत तो है बोले नहीं यह गाना सुना कि घर कब आओगे तो मुझे अपने बतन की याद आ गई मुझे अपने फैमिली की याद आ गई मुझे अपने बच्छों की याद आ गई मैं यहाँ पैसा कमाने आई हूँ तो उस दिन ही यह रेलाइज हुआ कि यह गाना सिर्फ हमारे इंडियन आर्मी तक सिमीत नहीं है यह हर आदमी की कहानी है जितने एनाराई है सब रोते हैं इस गाने पे और वो तो छोड़िये मेरे यह जितने दूद वाले और फ्रूट वाले और सबजी वाले यह भी सब आ बच्चे पूछते हैं कि घर कब आओगे घर कब आओगे आपने समय निकाला हमारे लिए रागगिरी के लिए आपका बहुत-बहुत शुक्रिया और हमारी तरफ से बहुत-बहुत शुक्रिया और हमारी तरफ से बहुत-बहुत शुक्रिया आपकी चलती रहे और आप यू सब के नजर करना चाहता हूं कि खुश्बू को पहलने का बहुत शौक है मगर मुम्किन नहीं हवाओं से रिष्टा किये बगार तो ये दुआएं ये आशरवाद सदा मेरे साथ रहे बस यही प्रारतना है आपसे क्या बात है इसी महक के साथ मैं आपको एक बार फिर रूब भाई बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने रादगिरी के लिए समय निकाला आप हमारे शोताओं से जुड़े और इस मुश्किल वक्त में जब ये कोरोना पुरी दुनिया में चाया हुआ है तब आपसे गुजारि बॉक्स में जाएं और अपनी राए रखें इसके लावा रागिरी को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन जरूर प्रेस करें जिससे जब भी हम कोई नया वीडियो लेकर आएंगे आपके पास जानकारी यानि नोटिफिकेशन पहुँच जाएगा आप वक्त हो तो तुरन देखें नहीं तो बाद में भी इस वीडियो को देख सकते हैं हम आपको बता दें कि रागिरी भारतिय शास्त्रिय संगीत के बारे में जागरूपता पहलाने का एक मंच है जो एक रेजिस्टर्ड रस्ट है और 2014 से हम छोटे बच्चों के लिए खास तोर पर ये मुहीम चला रहे हैं जिसका टाइटिल है सुनेंगे तभी तो सीखेंगे